हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और आज हम बात करने वाले हैं Stray Vacancy राउंड की। MCC ने जो कैंडिडेट लिस्ट कल निकाली थी दोस्तों, वो बहुत लंबी लिस्ट थी, लगभग एक लाख से ऊपर स्टूडेंट्स उसमें थे। लेकिन जो वैकेंसी है, जैसे एम्स में 129 वैकेंसी है, एक सौ उन्नीस वैकेंसी है बल्कि, और जिपमर में 190 हैं, और बीएचयू में चार, जिपमर में 19 वैकेंसी है, बीएचयू में 43 हैं, ईएसआई में 11 सीट्स हैं, डीयू प्लस आईपी में 40 सीट हैं। तो दोस्तों इसके अलावा सीट्स इतनी कम है, लेकिन जो कैंडिडेट्स, जैसा कि आपको पता है Stray Vacancy में एक सीट पर 10 कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है। तो एम्स जो कल जो लिस्ट निकली है ये केवल एलिजिबल कैंडिडेट लिस्ट है, मतलब इस लिस्ट में उन सभी बच्चों का नाम है जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, चाहे उनके एक सौ तेरह नंबर हो या फिर 600 नंबर हो। तो इसका ये मतलब नहीं है कि सारे कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हो जाएगा या सभी को काउंसलिंग के लिए पहुंच जाना है। इन कैंडिडेट लिस्ट में जिनका नाम है उनको जिस इंस्टीट्यूट के लिए काउंसलिंग में जाना है उस इंस्टीट्यूट की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना नाम चेक कर लें। हर इंस्टीट्यूट ने अपनी अलग-अलग मेरिट लिस्ट निकाली है या अभी नहीं निकाली है तो निकाल देंगे। अगर उस लिस्ट में आपका नाम है तो ही आप काउंसलिंग के लिए जाएंगे। अगर एम्स की लिस्ट में आपका नाम है तो आप एम्स के लिए जाइए, जिपमर में आपका नाम है तो जिपमर के लिए जाइए, बीएचयू में अगर आपका नाम है तो बीएचयू के रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं। और बीएचयू में आपको बता दूं खाली डेंटल सीट्स बची है, एमबीबीएस की कोई सीट नहीं है। और डीयू के बच्चे बहुत परेशान हैं तो वो डीयू की जो ऑफिशियल वेबसाइट है प्लस आईपी कोटा में, ये आपको अलग-अलग इंस्टीट्यूट अलग-अलग कॉलेज की वेबसाइट से आपको अपना नाम देखना है किस कॉलेज में। ऐसा नहीं डीयू से कनेक्टेड बहुत सारे कॉलेज हैं, आप हर कॉलेज में काउंसलिंग के लिए नहीं जाना है। जिस कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपका नाम होगा वहीं पर आपको काउंसलिंग के शेड्यूल के अकॉर्डिंग जाना है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मेन एम्स की, All India Institute of Medical Science. यहाँ पर जो आपकी काउंसलिंग है वो 12 जनवरी को 9 बजे है एट जेएल ऑडिटोरियम एम्स में। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो एक अपडेटेड लिस्ट आई है वैकेंट सीट्स की, वो कल अपीयर हो जाएगी वेबसाइट पर, जिसमें अगर आपका नाम है तो ही आप एम्स के लिए काउंसलिंग में जाएंगे। और ये लिस्ट कल 11 बजे आएगी, तो जैसे ही आएगी मैं आपको बता दूंगी। ये नोटिस अभी अभी आई है। और दूसरी चीज़ आपको बता दूं, should have attained or will retain the age of 17 year as on thirty first December. इसके लिए ये एलिजिबिलिटी है कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आप 17 साल के होने चाहिए। Candidates born on after second January 2004 are not eligible apply. यहाँ पर एज का भी आपको एलिजिबिलिटी दिया हुआ है। दूसरा, candidate should have passed the twelfth class under the ten plus two scheme, senior school certificate examination CBSE और इंटरमीडिएट साइंस आईएससी or an equivalent examination of a recognized university board of any Indian state with English, Physics, Chemistry and Biology as subject. The candidate who have passed 10 plus 2 level with biology as an additional subject with uh, will also be eligible for MBBS stray vacancy round as per Honorable High Court order dated दिया हुआ है। तो ये इसकी एलिजिबिलिटी जरूर चेक कर लीजिएगा। अब इन्होंने एम्स ने अलग से निकाला एक एसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन जो आपको चाहिए और मिनिमम मार्क्स कितने होने चाहिए। तो एम्स का जो आप पूरा सुन लीजिए। Candidate who have appeared are appearing at the qualifying and expect to pass the examination with required percentage of marks as uh, eligible of appearing in the stray vacancy round. However, their candidate will be considered only if they are provide documents evidence of having passed the qualifying examination with the required subject and percentage marks. If the institute has to consider an examination of an Indian university or a foreign university to be equivalent to the 12th class under 12 plus 2, produce a certificate from the concerned Indian University Association office concerned to be equivalent to the 12th class under 10 plus 2 scheme. तो ये आप एसेंशियल एकेडमिक क्वालिफिकेशन है। Minimum aggregate of the marks का भी दिया हुआ है। English, physics, chemistry and bio में मिला के जो आपके क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन मार्क्स हैं वो required for appearing in stray vacancy round examination और जनरल और ओबीसी के लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके जरूरी है इंटर में, और S C S T candidate के लिए फिफ्टी परसेंट और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए फोर्टी फाइव परसेंट। तो दोस्तों ये भी याद रखिएगा कि आपके इंटर के मार्क्स भी इसमें आ, इतने होने चाहिए, तभी आप इस Stray Vacancy Counselling के लिए एलिजिबल होंगे। Those with CGPA grades only will have to apply to the conversion factor in the application form. The conversion factor should be as approved by the respective examination board. तो दोस्तों एक ये पेज और दूसरा प्रोसेस ऑफ काउंसलिंग क्या है ये भी आपको बता दूं, क्योंकि बच्चे बहुत परेशान हैं एम्स के लिए। Stray vacancy round will be conducted offline mode only as per the schedule on 12th January 2021 during stray vacancy round for MBBS. For 19th AIIMS college for UR counseling will be done, and after UR counseling is over, OBC counseling will be done followed by SC ST counseling. पहले जनरल कैटेगरी की काउंसलिंग होगी, उसके बाद ओबीसी की होगी, उसके बाद एससी एसटी की काउंसलिंग होगी। ये सारी काउंसलिंग 12 जनवरी को ऑफलाइन मोड में होगी। If any OBC seat remains vacant after counselling for OBC seat, all vacant seats will be transfer to the unreserved category. यहाँ पर एक रूल बनाया गया है, अगर ओबीसी की कोई सीट बच जाती है तो वो जनरल कैटेगरी में ट्रांसफर कर दी जाएगी। इसी तरह एससी एसटी की अगर कोई सीट वैकेंट रह जाती है तो वो भी जो है ट्रांसफ़र कर दी जाएगी जनरल कैटेगरी में। तो ये जनरल कैटेगरी के लिए बहुत अच्छी बात है कि उनकी वैकेंट सीट जो है उनका नंबर बढ़ सकता है। तो आप, मेरा ये कहना है अगर एम्स की लिस्ट में आपका नाम है तो आप काउंसलिंग के ज़रूर जाएँ। दस unreserved candidates will be called again in case of OBC ST seats. अब पहले जनरल की हो जाएगी, फिर ओबीसी की होगी, फिर एससी एसटी की काउंसलिंग होगी। लेकिन अगर जो सीट्स बचेंगी ओबीसी और एससी एसटी की तो वो जनरल कैटेगरी में ट्रांसफर करी जाएगी, तो फिर से जनरल कैटेगरी की काउंसलिंग होएगी, जो आपको बताया जाएगा उसका शेड्यूल कि कब होगी। तो counselling for these category is over in this round and all unreserved category should therefore stay back till it announce that stray vacancy round counselling is finally over. तो ऐसा नहीं है कि जनरल कैटेगरी की काउंसलिंग हो गई और आप वापस आ जाएं, आपको वहीं पे वेट करना होगा जब तक एस सी एस टी तक की काउंसलिंग नहीं हो जाएगी, क्योंकि उसके बाद ही वैकेंट सीट्स को ट्रांसफर किया जाएगा और फिर से जनरल कैटेगरी के बच्चों को उसमें शामिल किया जाएगा। तो आपके लिए एक फिर से चांस मिल सकता है उस काउंसलिंग को अटेंड करने का। Candidate must produce priority of the registration slip. Yes, print out आपको जरूर निकालना है रजिस्ट्रेशन स्लिप का, वो ले जाना है। आ, जो आपको mcc ने Stray Vacancy round के टाइम पे जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट ऑफ क्वालिफिकेशन ले जाएंगे उसके साथ ही लगेगा। सर्टिफिकेट मैंने आपको पहले ही बता दिया, एक बार फिर से सुन लीजिए। Admit card, rank letter, result notification, date of birth, proof of belonging to S C S T O B C E W S, twelfth pass marksheet और उसका certificate and a set of self attested copies of the all certificate on the day of stray counselling. आपको जितने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ले जाएंगे सबकी एक फोटोकॉपी भी ले जाइएगा, ऐसा भी इसमें दिया हुआ है। Candidates already holding a seat in round 1, round 2 and mop up round will not be allowed to participate in the stray vacancy round. ऐसे बहुत से बच्चे होंगे जिन्होंने फर्स्ट, सेकंड और मॉप अप राउंड में सीट मिल गई हो, फिर से फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराया हो, अगर उनका बाई चांस कैंडिडेट लिस्ट में नाम आ गया है तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। The allocation of seats will be made strictly as per rank, per merit of candidates. The OBC and EWS candidates will be allowed to appear in the counseling subject to production of only valid OBC EWS candidates issued by central government instruction job as on last date of counseling. ये बच्चे बार-बार हमसे पूछ भी रहे हैं कि ये जो सर्टिफिकेट है State Quota का हो, इसमें साफ-साफ दिया है कि आपको, अ, काउंसलिंग में जब अपीयर होना ओनली वैलिड वही सर्टिफिकेट होंगे जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से इशू होंगे। कई बच्चों ने मुझसे पूछा है कि क्या मैम स्टेट, मैं कर्नाटका का हूँ तो कर्नाटका का चल जाएगा? नहीं चलेगा आपका, आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का वो सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। ये साफ-साफ इस पॉइंट में दिया हुआ है, इसीलिए बता रही हूँ नई बिल्कुल लिस्ट आई है, एम्स ने अभी अभी रिलीज की है, तो मैं आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर करे दे रही हूँ। For any query please send email. अगर इसके बाद भी आपको कोई क्वेरी है एम्स के लिए तो कुछ नंबर्स दिए हैं, उस पर आप सुबह 10 से 5 बजे के बीच में फ़ोन करके पूछ सकते हैं, या उसकी मेल आईडी है वहाँ पर मेल करके अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे लेटेस्ट पॉइंट थे एम्स के लिए जो मैंने क्लियर कर दिए, अब आपको एम्स के लिए कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। और अगर और दोस्तों एम्स के बारे में, फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में आपको बता देती हूँ। एम्स की जो एमबीबीएस की फ़ीस है वो फ़र्स्ट ईयर की फ़ी है one thousand six hundred twenty eight rupees. ठीक है दोस्तों, तो ये आप बहुत से बच्चे फ़ीस के बारे में पूछ रहे थे और आपको काउंसलिंग के समय जो डीडी देना है एम्स के लिए, वो उसके लिए कल जो अर्जेंट नोटिफिकेशन निकलेगा, बोला गया नौ तारीख को एक फिर से लिस्ट निकलेगी, उसके साथ ऑफिशियल वेबसाइट में अगर कोई और लेटेस्ट अपडेट आता है तो मैं आपको बता दूंगी। तो दोस्तों ये पूरी न्यूज़ थी एम्स के बारे में। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आएगा मैं सबसे पहले आपको दे दूंगी। Thank you.